It's hello everyone, आज हम देखेंगे यहाँ पर Computer Literacy यानी कंप्यूटर पर बेस्ड जितने भी Important MCQs question हैं उन सभी को हम लोग इसी वीडियो में देखते हैं। साथ ही साथ ये इसका आठवां पार्ट है। अगर आप तक आपने इसके प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इसके Playlist में जाकर के सारी की सारी वीडियोज़ को एसेस कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पर हम लोग जितने भी कंप्यूटर्स के MCQ discuss करेंगे वो मेनली बेस्ड होंगे आने वाले एग्जाम्स के लिए, यानी FSSAI का हो या फिर NVS का हो या फिर बैंकिंग से रिलेटेड या फिर वो सारे एग्जाम्स जिसमें Computer Literacy से क्वेश्चन बनते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग जो टॉपिक कवर करेंगे वो ये सारे टॉपिक्स को हम लोग कवर करते हुए MCQs को डिस्कस करते हैं। तो सब जब बढ़ते हैं सबसे पहले सवाल की ओर। सबसे पहला सवाल है कि जो CPU होता है यानी कि जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है जिसे और किस नाम से जाना जाता है, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर, है ना, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर के नाम से जाना जाता है। तो यानी जो CPU होता है वो एक्चुअल में कितने पार्ट्स में बटा होता है। तो ध्यान रखना है कि जो CPU होता है इसके अंतर्गत कुल तीन भाग होते हैं। CPU में कुल कितने भाग होते हैं? तीन भाग। और ये कौन-कौन से हैं? सबसे पहला होता है इसे कहते हैं ALU। ALU यानी अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। इसके साथ ही साथ जो दूसरा होता है इसको कहते हैं CU। CU यानी कंट्रोल यूनिट। और जो लास्ट होता है इसे हम लोग कहते हैं मेन स्टोरेज। क्या कहते हैं इसे? Main storage. आगे चलते हैं। अगला सवाल, the list of coded instruction in computer, यानी कंप्यूटर के अंतर्गत जो कोडेड इंस्ट्रक्शंस होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो जो कंप्यूटर के अंतर्गत कोडेड इंस्ट्रक्शंस होते हैं उन्हें हम लोग प्रोग्राम के नाम से जानते हैं। इसके साथ ही साथ एल्गोरिथम क्या होता है और फ्लो चार्ट क्या होता है। तो ध्यान रखना है कि जो एल्गोरिथम होता है ये एक्चुअली में किसी प्रोग्राम को स्टेप वाइज लिखने का मेथड होता है। इसके साथ ही साथ फ्लो चार्ट, फ्लो चार्ट के अंदर हम लोग क्या करते हैं, किसी भी प्रोग्राम को बनाने के लिए अलग-अलग डायग्राम्स यानी कि, अ, मेनली डायग्राम के फॉर्म में जब हम लोग किसी भी प्रोग्राम को सॉल्व करते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, फ्लो चार्ट कहलाता है। आगे चलते हैं। अगला सवाल है shortcut key to permanent delete a file. किसी फाइल को अगर आपने परमानेंटली डिलीट करना है यानी डिलीट करने के बाद वो रिसाइकल बिन में नहीं जाए, इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए शिफ्ट के साथ डिलीट बटन प्रेस करना होगा। ध्यान रखना है अगर सिंपल डिलीट बटन आप प्रेस करोगे तो वैसे कंडीशन में वो रिसाइकल बिन में चला जाता है। आगे चलते हैं। अगला सवाल जो एम एस एक्सेल है इसके अंतर्गत एक्चुअली में जो चार्ट टाइप्स होते हैं कितने प्रकार के chart types M S Excel provide करता है। तो ध्यान रखना है कि जो एम एस एक्सेल है इसके द्वारा कुल ग्यारह प्रकार के चार्ट टाइप प्रोवाइड कराए जाते हैं। आगे चलते हैं। अगला सवाल है यदि आप एक्सेल के वर्कशीट में दिखाई देने वाली चीज़ों को सीमित करना चाहते हैं यानी कि उसके अंतर्गत आप चाहते हैं कि लिमिटेशन लगाना, तो आप इन सभी में से किस डेटा फंक्शन का यूज़ करेंगे। तो ध्यान रखना है कि जो फ़िल्टर का काम होता है, फ़िल्टर एक्चुअली में क्या करता है, डाटा के अंदर हम लोग को, हम लोगों के लिए क्या कर देता है, एक लिमिटेशन सेट कर देता है। सपोज़ आपने ग्रेटर देन फिफ्टी मार्क्स देखने हैं, ठीक है, स्टूडेंट के मार्क्स हैं एक कॉलम में और आपने केवल देखना है ग्रेटर देन फिफ्टी मार्क्स, तो वहाँ पर आप फिल्टर में जा कर के इस कंडीशन को अप्लाई करके केवल उन्हीं स्टूडेंट्स की लिस्ट देख सकते हो जिनके मार्क्स फिफ्टी से ग्रेटर आए हों। आगे चलते हैं। अगला सवाल, which of these is a point and draw device. Point and draw device यह कौन सा है? यह माउस होता है। माउस को हम लोग क्या कहते हैं, पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस के नाम से जाना जाता है।
इसके साथ ही साथ जो जॉय स्टिक है, जॉय स्टिक क्या होता है? ये एक्चुअली भी एक इस तरीके का डिवाइस होता है, ठीक है, जिसका यूज़ मेनली गेमिंग के लिए किया जाता है। आगे चलते हैं। अगला सवाल, जो आईसी चिप होता है कंप्यूटर के अंदर, जो आईसी चिप होता है यानी इंटीग्रेटेड सर्किट चिप, ये किस चीज़ का बना होता है? ये बना होता है सिलिकॉन का। ध्यान रखना है किससे बना हुआ होता है, सिलिकॉन का बना हुआ होता है। अगला सवाल, भारत का जो पहला कंप्यूटराइज्ड पोस्ट ऑफिस था यह कहाँ खोला गया था? तो भारत का पहला कंप्यूटराइज्ड पोस्ट ऑफिस इसे सबसे पहले न्यू दिल्ली में ओपन किया गया था। आगे चलते हैं। अगला सवाल, अभी हाल ही में जो डिजिटल वॉच है, आजकल जो काफ़ी ज़्यादा ये प्रचलित है डिजिटल वॉच, ये एक्चुअली में किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो जो डिजिटल वॉच होता है ये एक्चुअली में एक माइक्रो कंप्यूटर होता है। ध्यान रखना है कंप्यूटर के जो टाइप्स होते हैं मिनी, माइक्रो और जो हमारा डेस्कटॉप वर्जन होता है, इनमें जो डिजिटल वॉच होता है वो एक्चुअली में एक माइक्रो कंप्यूटर का पार्ट है। आगे चलते हैं। अगला सवाल, पहला मिनी कंप्यूटर कौन सा था? तो जो पहला मिनी कंप्यूटर था यह कौन सा था? यह था पी डी पी एट। नाम ध्यान रखना है, पी डी पी एट पहला मिनी कंप्यूटर था। इसके साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है कि पहला माइक्रो कंप्यूटर कौन सा। अगर पहला मिनी कंप्यूटर पी डी पी एट था तो पहला माइक्रो कंप्यूटर ये कौन सा था? ये था इंटेल का, और नाम क्या था? इंटेल फोर ज़ीरो ज़ीरो फोर। आगे चलते हैं। अगला सवाल, जो वैक्यूम ट्यूब है इस पर बेस्ड कौन से जनरेशन का कंप्यूटर है? तो कंप्यूटर के अंतर्गत हमने जैसा पढ़ रखा है टोटल कितने जनरेशन है? फाइव जनरेशन। ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ जनरेशन। तो ध्यान रखना है कि जो फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है ये वैक्यूम ट्यूब्स पर बेस्ड था। फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर वैक्यूम ट्यूब्स पर बेस्ड था। सेकेंड जनरेशन का कंप्यूटर ट्रांसिस्टर पर बेस्ड था। इसके साथ ही साथ थर्ड जनरेशन का कंप्यूटर इंटीग्रेटेड सर्किट पर बेस्ड हुआ करता था। फोर्थ जनरेशन का computer V L S I C यानी very large scale integrated circuit पर बेस्ड था। और जो फिफ्थ जनरेशन का कंप्यूटर है ये एक्चुअली में ए आई पर बेस्ड है। आगे चलते हैं। अगला सवाल, dash and dash are the smallest and largest font size available in font size tool box on formatting tool bar in M S Office. यानी एम एस ऑफिस के अंतर्गत जो फॉन्ट साइज होता है उसका मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू कौन सा है? तो ध्यान रखना है फॉन्ट साइज का जो मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू होता है वो होता है eleven and ninety four. Minimum value eleven होता है और मैक्सिमम वैल्यू नाइन्टी फोर होता है। अगला सवाल है, dash and dash are the smallest and largest font size available in the font size tool box on formatting tool bar in M S Office. यानी कि जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस होता है इसके अंतर्गत फॉन्ट साइज जो हम लोग डालते हैं ना, फॉन्ट साइज डालते हैं, इसका मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू कौन सा है? तो मिनिमम एट होता है और मैक्सिमम कितना होता है? सेवेंटी टू तक होता है। ठीक है, आगे चलते हैं।
अगला सवाल है which of the following are Indian firms. इन सारे में से कौन सा है जो इंडियन फर्म है? तो ध्यान रखना है इनमें से जो इंडियन फर्म है ये कौन सा है, ये है एच सी एल और टी सी एस, यानी कि जो ऑप्शन होना चाहिए इसमें वैसे तो दे नहीं रखा है, तो डी को बना लो ए एंड बी बोथ, ठीक है ना। तो इसका जो आंसर होगा वह क्या होगा, ए एंड बी बोथ। आगे चलते हैं। अगला सवाल है which feature is use to apply motion effect in between the slides, यानी दो स्लाइड्स के बीच में अगर आपने मोशन इफेक्ट लगाना है इन दो स्लाइड्स के बीच में, यानी पहला स्लाइड अपीयर हुआ, इसके बाद अगला स्लाइड जैसे ही अपीयर होगा तो बीच में एक मोशन इफेक्ट लगा हुआ मिलेगा। ये किसकी मदद से कर सकते हैं, तो ट्रांजिशन की मदद से। ध्यान रखना है एनिमेशन हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर एनिमेट करके या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट पर अगर किसी भी प्रकार का मोशन इफेक्ट लगाना है तब तो एनिमेशन, लेकिन अगर स्लाइड के बीच में लगाना है तो ट्रांजिशन। आगे चलते हैं। अगला सवाल जो थिसॉरस टूल होता है एम एस वर्ड के अंतर्गत, इसका किस लिए हम लोग यूज़ करते हैं? तो जो थिसॉरस टूल होता है ये एक्चुअली में साइनो एंटो बताने में मदद करता है। ध्यान रखना है साइनोनिम्स एंटोनिम्स बताने में ये जो थिसॉरस टूल होता है ये मदद करता है। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर और अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।